हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, इस STOCK में आज भी आपको गिरावट देखने को मिल रही है तीन परसेंट की, और हो सकता है कि कल भी एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिले। क्यों? कारण क्या है? कारण है दोस्तों क्यू फोर का नंबर इस कंपनी ने शो किया है। अब देखिए, कंपनी नंबर अच्छा पेश कर रही है तो भी गिरावट हो रही है, नहीं कर रही है तो भी गिरावट हो रही है। मतलब मार्केट को अभी परफॉर्मेंस जो है दोस्तों वो पसंद नहीं आ रहा है किसी भी कंपनी का, ठीक है। लास्ट चार पाँच दिन में जितने भी नंबर हमने देखे टॉप क्वालिटी कंपनियों के, किसी ने अच्छा पेश किया है, ठीक है, किसी ने बहुत अच्छा और किसी ने बहुत खराब, सबकी एक जैसी पिटाई हुई है। इस कंपनी के STOCK में भी हमें गिरावट देखने को मिल सकती है कल, क्योंकि दोस्तों ये भी काफ़ी जाना माना कंपनी देखने को हमें मिलता है। आज भी गिरावट देखने को मिली और अड़तीस सौ पंचानवे रुपये के आसपास ये STOCK क्लोज हुआ। इसका प्रीवियस क्लोज था चार हज़ार पंद्रह रुपये पैंतालीस पैसे, ठीक है। ये STOCK ओपन हुआ दोस्तों चार हज़ार अस्सी रुपये, हाई लगाया चार हज़ार अट्ठासी रुपये पंचानवे पैसे और लो लगाया अड़तीस सौ सतहत्तर रुपये पंद्रह पैसे। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे STOCK का बावन बिक का हाई तो वो है दोस्तों सात हज़ार आठ सौ अठहत्तर रुपये का। ये बहुत बड़ा दोस्तों हमें क्या देखने को मिल रहा है, बावन बिक का हाई। लास्ट पाँच दिन में इस STOCK में साढ़े तीन परसेंट की गिरावट है, एक महीने में साढ़े सात परसेंट की, छः महीने में लगभग पैंतालीस परसेंट से ज़्यादा की। और ओवरऑल क्या अगर मैं बात करता हूं तो ये कंपनी मार्केट में दो हज़ार सोलह से आई है, ठीक है, और अपने शेयर होल्डर को इस ऊंचाई पे, इस ऊंचाई पे लगभग अगर आप देखेंगे ना तो साढ़े नौ सौ परसेंट का रिटर्न इसने दिया है। टाइम फ्रेम आप देख सकते हैं, ठीक है। तो इस कंपनी को हमें बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना चाहिए, क्योंकि काफ़ी बड़े ग्रुप से बिलोंग करती है, ठीक है, और काफ़ी अच्छी इंडस्ट्री से बिलोंग भी करती है। चलिए अब इसका क्यू वन का नंबर किस प्रकार से वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कंसोलिडेटेड वाला नंबर जो है वो मैंने आप लोगों के सामने ओपन किया है। वैल्यूएशन आप देख सकते हैं मिलियंस में, लेकिन दोस्तों एंड में जो नेट प्रॉफिट हम देखेंगे जब हम आपको करोड़ में कन्वर्ट करके बता देंगे, ठीक है। पोर्शन बता देता हूँ, ये जून इक्कीस है, ये जून बाईस है, ठीक है, और ये मार्च बाईस का है, ठीक है, मतलब ईयर ऑन ईयर और ये क्यू ऑन क्यू है, ठीक है। तो सबसे पहले देख लेते हैं टोटल इनकम। तो कंपनी का टोटल इनकम इस क्यू में हुआ है दोस्तों छियालीस हज़ार छः सौ उनहत्तर का, मार्च क्यू में हुआ था दोस्तों चौवालीस हज़ार तीन सौ छप्पन का, और जून इक्कीस में हुआ था दोस्तों पैंतीस हज़ार आठ सौ इकतालीस का। तो टोटल इनकम तो दोस्तों बहुत अच्छी तरीके से बढ़ते हमें देखने को मिला है सालाना तौर पे और क्यू ऑन क्यू बेसिस पर भी, ठीक है। लेकिन एक्सपेंस कितना है ये देख लेते हैं, ठीक है, मतलब खर्चा कंपनी का। तो खर्चा कंपनी का इस क्यू में दोस्तों कितना आया है, इस क्यू में आया है अड़तीस हज़ार एक सौ उनसाठ का, मार्च क्यू में आया था दोस्तों पैंतीस हज़ार सात सौ साठ का, और जून इक्कीस में आया था दोस्तों उनतीस हज़ार एक सौ बीस का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ईयर जो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे या क्यू ऑन क्यू बेसिस पे जिस प्रकार से दोस्तों टोटल इनकम बढ़ी है, ठीक है, उससे कहीं ज़्यादा गुना दोस्तों खर्चा बढ़ा है, ठीक है। जो एक्सपेक्टेशन बिल्कुल भी नहीं था उस प्रकार से खर्चा कंपनी का इंक्रीज हुआ है, ठीक है, जिसके कारण कंपनी का जो अभी प्रॉफिट बचा है टैक्स पे करने से पहले वो कितना बचा है, 8,510 का, ठीक है। मार्च में था 8,596 का और दोस्तों जून 21 में था 6,721 का। तो इसके कारण दोस्तों क्यू ऑन क्यू बेसिस पे कंपनी का जो प्रॉफिट है ना वो दोस्तों क्या हो गया है, कम हो गया है, ठीक है। अब नेट प्रॉफिट हम देख लेते हैं टैक्स पे करने के बाद, ठीक है। तो नेट प्रॉफिट कितना है कंपनी के पास, तो नेट प्रॉफिट बचा है दोस्तों इस क्यू में कंपनी के पास, ठीक है। अब मैं करोड़ में कन्वर्ट कर देता हूं। देखिए इस क्यू में बचा है 6,335, मतलब दोस्तों 633 करोड़ का कंपनी के पास प्रॉफिट बचा है इस क्यू में, ठीक है। मार्च में था कंपनी के पास छह सौ, छह हजार तीन सौ सत्तर का, ठीक है, ये प्रॉफिट था, मतलब दोस्तों छह हजार, वो सॉरी, छह सौ सैंतीस करोड़ का, ठीक है। और जून में था कंपनी के पास चार हजार नौ सौ तिरसठ का, मतलब दोस्तों चार सौ छियानवे करोड़ का, ठीक है। तो आप देख सकते हो सालाना तौर का प्रॉफिट चार सौ छियानवे करोड़ का छह सौ तैंतीस करोड़ हो गया, लेकिन दोस्तों क्यू ऑन क्यू बेसिस पे जो प्रॉफिट है उसमें हमें गिरावट देखने को मिल रही है लगभग 3 से 4 करोड़ की। तो जो एस्टिमेट था मार्केट का दोस्तों वो बीट बिल्कुल भी नहीं कर पाया होगा ये, ठीक है। और मार्केट भी इस नंबर का बिल्कुल भी अच्छी तरीके से वेलकम नहीं करेगा, क्योंकि कंपनियां अच्छा परफॉर्मेंस दे रही है तब भी इनकी क्या दोस्तों पिटाई हो रही है। अगर हम देखते हैं दोस्तों कंपनी का परफॉर्मेंस ईपीएस में, तो छत्तीस रुपये तेरह पैसे का ईपीएस है इस क्यू में। मार्च में था दोस्तों छत्तीस रुपये चौंतीस पैसे का और जून 21 में था अट्ठाईस रुपये चालीस पैसे का ईपीएस, ठीक है। तो ईपीएस सालाना तौर पर बढ़ा है, लेकिन क्यू ऑन क्यू बेसिस पे गिरावट है, ठीक है। तो कंपनी का नंबर तो बहुत अच्छा देखने को मिला है। देखिए लॉन्ग टर्म नजरिए से जो इस कंपनी को देखेगा ना, ठीक है, उसको ये बहुत बढ़िया नंबर देखने को मिलेंगे, ठीक है। लेकिन शॉर्ट टर्म इंट्राडे और स्विंग ट्रेड वाले अगर इस नंबर को देखेंगे तो उनको बिल्कुल भी ये नंबर पसंद नहीं आएंगे, ठीक है। और जो सेलर रहेंगे वो तो ज़रूर दोस्तों इस न्यूज़ का फ़ायदा उठाना चाहेंगे कल की डेट में, ठीक है। और कल मार्केट ओपन होते से ही इसमें हमें काफ़ी ज़्यादा सेलिंग प्रेशर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो हम किस कंपनी की बात करें, हम बात करें दोस्तों एल टी आई, जिसे हम लार्सन एंड टुब्रो इन्फोटेक के नाम से जानते हैं, जो कि एक मिड कैप I T company है, लार्सन एंड टुब्रो ग्रुप से बिलोंग करती है कंपनी। लार्सन एंड टुब्रो काफ़ी बड़ा ग्रुप है दोस्तों, ठीक है। और हमने आज ही के दिन देखा, कल जब माइंडट्री, जो भी दोस्तों इसी ग्रुप से बिलोंग करने वाली कंपनी है, ठीक है, उस कंपनी ने किस प्रकार से अपने क्यू वन के नंबर शो किए, बहुत अच्छे नंबर शो किए थे, लेकिन फिर भी दोस्तों उसकी पिटाई होते हमें देखने को मिली है और काफ़ी भारी भरकम तरीके से। तो कल इसी प्रकार से हो सकता है कि इस कंपनी की भी हमें पिटाई होते देखने को मिले, ठीक है, क्योंकि दोस्तों दिग्गज कंपनियां जितनी भी है मार्केट में सबकी पिटाई हो रही है। लेकिन दोस्तों आप लोगों को इस पिटाई का फ़ायदा उठाना है। जितनी नीचे ये STOCK मिल रहा है ना दोस्तों, अगर आप उतनी बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढोगे ना तो आप लोगों के लिए बहुत जोरदार रहेगा, क्योंकि करेंट मार्केट प्राइस आपने देखा है क्या है और बावन वीक का हाई अभी आप लोगों ने देखा क्या है, ठीक है। तो इस चीज़ का फ़ायदा दोस्तों भरपूर तरीके से उठाइएगा क्वालिटी वाली कंपनी में, ठीक है। चलिए थोड़ी सी और फंडामेंटल हम एनालिसिस करते हैं इस कंपनी का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लार्सन एंड टुब्रो इन्फोटेक का हम यहाँ पर जो फंडामेंटल कंडीशन है वो देखते हैं। ये कंपनी आईटी सर्विस प्रोवाइड करती है, ठीक है, एप्लीकेशन डेवलपमेंट में, ठीक है, जो एप्लीकेशन रहते हैं मोबाइल एप्लीकेशन या लैपटॉप का जितना भी या कंप्यूटर का जितना भी, ठीक है, वहाँ पर ये डेवलपमेंट प्रोवाइड करता है, ये सर्विस देता है, ठीक है। उसके साथ सॉल्यूशन और इंफ्रास्ट्रक्चर में भी अपनी सर्विस प्रोवाइड करता है, ठीक है, डिजिटल मार्केट में भी, सॉल्यूशन में भी, ये सभी प्लेटफॉर्म में क्या करता है ये कंपनी अपना सर्विस प्रोवाइड करता है। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट अगर हम पकड़ के चलें तो लगभग अड़सठ हज़ार करोड़ की ये कंपनी है, बहुत बढ़िया है। उन और E P P earning ratio देखेंगे तो उनतीस दशमलव छः का है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय आप देख सकते हैं पैंतीस दशमलव सात परसेंट है। रिटर्न ऑन इक्विटी अट्ठाईस दशमलव पाँच परसेंट है। फेस वैल्यू देख सकते हैं और कंपनी का डिविडेंड यील्ड भी आप देख के चल सकते हैं। उसके साथ ही आप देखेंगे दोस्तों कंपनी, सबसे बढ़िया बात यह है कि कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, ठीक है। तो कंपनी को जो भी लॉस हुआ है वो उसके जेब से होगा, जो भी प्रॉफिट होगा वो पूरे इसके जेब में जाने वाला है। साथ में अगर हम देखेंगे दोस्तों ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस, ठीक है, तो मार्च 2012 में पूरे साल भर में कंपनी ने इकतीस सौ बयासी करोड़ की क्या करी थी, सेल्स करी थी, ठीक है, और ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकाला था छः सौ नवासी करोड़ का, ठीक है। लेकिन आज वही प्रॉफिट अगर हम देखेंगे, ठीक है, तो कहाँ पर पहुँच चुका है, तीन हज़ार अट्ठावन करोड़ पर। लेकिन दोस्तों जो सेल्स है वो पहुँच चुकी है पंद्रह हज़ार छः सौ उनहत्तर करोड़ पर, ठीक है, मार्च बाईस का परफॉर्मेंस है। और नेट प्रॉफिट अगर आप देखेंगे ना तो ऑलमोस्ट तेईस सौ करोड़ रुपए के आसपास है और पूरे साल भर का ईपीएस एक सौ इकतीस रुपये के आसपास है। और 2012 का अगर हम देखेंगे तो 419 करोड़ का ही कंपनी का क्या था, मात्र मुनाफा था। अगर हम इसको परसेंटेज वाइज भी कंपेयर करेंगे ना, ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि कंपनी का जो सेल्स ग्रोथ है अभी की कंडीशन में 27% की तेज़ी से क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। प्रॉफिट ग्रोथ अभी की कंडीशन में दोस्तों 19% की तेज़ी से बढ़ रहा है। तो यही हमें चाहिए और कुछ नहीं चाहिए इस कंपनी से। अगर ये कंपनी ऐसे ही परफॉर्मेंस आगे भी दिखाते रही तो बहुत जोरदार परफॉर्मेंस ये हमें देने वाली है। अब देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न की मैं बात करता हूँ। प्रमोटर्स अच्छा सा खासा स्टेक लेके बैठे हैं, एफ आई ए के पास भी स्टेक है और डी आई ए के पास भी स्टेक है और गवर्नमेंट के पास भी है। अब देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि जितनी भी आईटी कंपनियां हैं सब में दोस्तों सबसे ज़्यादा फॉरेन इन्वेस्टर ने लास्ट दो साल में इन्वेस्टमेंट किया था कोरोना काल में या पेंडेमिक में, ठीक है। तो अब उनको प्रॉफिट बुकिंग करने का मौका मिल रहा है। सबसे ज़्यादा आईटी इंडस्ट्री ही प्रेशर में दिख रहा है। अब लार्ज कैप की बात कर लो, मिड कैप की बात कर लो या स्मॉल कैप की बात कर लो, तीनों सेगमेंट में दोस्तों गिरावट देखने को मिल रही है और सबसे ज़्यादा फॉरेन इन्वेस्टर पैसा निकाल रहा है। तो आप देख सकते हैं दिसंबर में दोस्तों कितना स्टेक था फॉरेन इन्वेस्टर के पास और जून क्यू में कितना बचा है, मतलब चार परसेंट हिस्सा मतलब चार परसेंट हिस्सा उन्होंने क्या कर लिया है, बेच ही दिया है। तो ये चार परसेंट हिस्सा दोस्तों सत्तर हज़ार करोड़ का अगर आप निकालोगे ना तो कितना होगा आप कैलकुलेट कर लीजिए। मतलब इतना पैसा इस कंपनी से निकल चुका है। अगर इतना ही पैसा डलता तो ये कंपनी दोस्तों अभी आपको लगभग चार हज़ार रुपये के करीब दिख रही है या दस हज़ार के करीब आपको दिखती। खैर आगे भी इसमें जब बाइंग होगी, मार्केट सुधरेगा, एक बार फिर से दोस्तों मोमेंटम बनेगा तो ज़रूर आपको ये पुराने प्राइस पे देखने को मिलेगी। बस आप इस गिरावट का फ़ायदा उठाइए, ठीक है, और कुछ भी परेशान मत होइए। और इस कंपनी से रिलेटेड कुछ भी चीज़ें पूछना है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो अब हम इस वीडियो को क्लोज करते हैं। वीडियो को क्लोज करते समय यही बोलूँगा, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं। तो thank you दोस्तों।